जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel big जोश में। साथियों, उम्मीद करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो साथियों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं प्रमुख भारतीय शहरों के प्रसिद्ध उपनाम की। तो साथियों, आप कोई भी एग्जाम देने जाते हैं तो प्रमुख शहरों के प्रसिद्ध उपनाम से संबंधित एक या दो क्वेश्चंस आप सभी के एग्जाम में जरूर पूछा जाता है। तो वीडियो को इन तक जरूर देखिएगा, क्योंकि मैंने सिर्फ उन्हीं क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस किया है जो कि बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो आइए देखते हैं। जैसे हमारा पहला प्रश्न है, नवाबों का शहर के नाम से किस शहर को जाना जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो नवाबों के शहर के नाम से जो कि लखनऊ को जाना जाता है। किसको? लखनऊ को जाना जाता है, जो कि उत्तर प्रदेश की राजधानी भी है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भगवान का निवास किस शहर के लिए संबोधित किया जाता है? भगवान का निवास के नाम से किस शहर को संबोधित किया जाता है? इलाहाबाद, मदुरई, उज्जैन, नैनीताल। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, इलाहाबाद। इलाहाबाद शहर को जो है कि भगवान का निवास शहर के नाम से भी संबोधित किया जाता है, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का उद्यान शहर किसे कहा जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो भारत का उद्यान शहर जो है कि बेंगलुरु को कहा जाता है। किसको? भारत का उद्यान शहर के नाम से बेंगलुरु को भी जाना जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांच नदियों की भूमि किसे कहा जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो पांच नदियों की भूमि जो है कि पंजाब राज्य को कहा जाता है। पांच नदियों की भूमि पंजाब राज्य को कहा जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काले हीरे की भूमि का शहर किसे कहा जाता है? तो काले हीरे की बात किया है, किसका? काले हीरे की। तो काले हीरे की भूमि का शहर जो कि किसे कहा जाता है? आसनसोल को। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेठा नगरी किस शहर को कहा जाता है? I hope इसका आंसर आप सभी को पता होगा कि आगरा शहर को जो कि पेठा नगरी के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पे रंग बिरंगे कई प्रकार के पेठा बनाए जाते हैं और ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेघों का घर किस राज्य को कहा जाता है? तो मेघालय। मेघालय को जो है कि मेघों का घर के नाम से भी जाना जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीला शहर तथा सूर्यनगरी किस शहर को कहा जाता है? देखिए दो दो उपनाम दिया है, नीला शहर तथा सूर्यनगरी। तो नीला शहर तथा सूर्यनगरी जो है कि जोधपुर शहर को कहा जाता है और ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो साथियों, इस वीडियो में दिए गए सभी क्वेश्चंस एग्जाम ओरिएंटेड और सेलेक्टिव हैं। ये सभी क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, तो सभी को ध्यान से देखिएगा और सभी का आंसर याद करते जाइएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का स्विट्जरलैंड किस शहर को कहा जाता है? देखिए बात क्या है, भारत का स्विट्जरलैंड, और ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको डबल स्टार मार्क कर लीजिएगा। तो कश्मीर राज्य को जो है कि भारत का स्विट्जरलैंड के नाम से भी जाना जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का बोस्टन किसे कहा जाता है? तो भारत का बोस्टन जो है कि अहमदाबाद को कहा जाता है। किसे? अहमदाबाद को कहा जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री का शहर किसे कहा जाता है? देखिए क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है, क्योंकि बच्चे इसका आंसर दिल्ली लगाते हैं कि दिल्ली होगा, लेकिन नहीं, ये आंसर बिल्कुल गलत है। प्रधानमंत्री भले ही दिल्ली शहर में उनका आवास है, लेकिन प्रधानमंत्री शहर दिल्ली को नहीं कहा जाता है, बल्कि प्रयागराज को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? प्रयागराज को कहा जाता है, क्योंकि देश में अब तक कुल तीन प्रधानमंत्री जो है कि प्रयागराज से रह चुके हैं, इसलिए जो है कि प्रधानमंत्री शहर के नाम से प्रयागराज को जाना जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का रेशम शहर किसे कहा जाता है? भारत का रेशम शहर काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो भारत का रेशम शहर के नाम से भागलपुर को जाना जाता है। किसे? भागलपुर को, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का चमड़ा शहर के नाम से किस शहर को जाना जाता है? तो देखिए भारत का ही नहीं बल्कि दुनिया का, किसका? भारत का नहीं बल्कि दुनिया का चमड़ा शहर के नाम से। तो काफ़ी ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है क्योंकि दुनिया की बात है। तो दुनिया का चमड़ा शहर जो कि कानपुर को कहा जाता है। किसे कहता है? कानपुर को, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का दिल के नाम से किस शहर को पुकारा जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी होता है, डबल स्टार मार्क कर लीजिएगा। तो भारत का दिल के नाम से जो है कि दिल्ली को पुकारा जाता है। किसको? दिल्ली शहर को भारत के दिल नाम से भी पुकारा जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चावल का कटोरा के नाम से किस राज्य को जाना जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कृषि छात्रों के लिए तो ये काफ़ी फेवरेट क्वेश्चन है। तो चावल के कटोरा के नाम से जो है कि छत्तीसगढ़ राज्य को जाना जाता है। किस राज्य को? छत्तीसगढ़ राज्य को जाना जाता है चावल के कटोरा के नाम से, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की काजू राजधानी किसे कहा जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है क्योंकि भारत का ही नहीं बल्कि विश्व की काजू राजधानी, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है। तो काजू राजधानी के नाम से जो है कि मदुरई को जाना जाता है। किसे? मदुरई को जाना जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का विज्ञान शहर किसे कहा जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो बेंगलुरु को जो है कि भारत का विज्ञान शहर के नाम से जाना जाता है और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का मंदिर शहर नाम से किसे जाना जाता है? तो भारत का मंदिर शहर के नाम से जो है कि भुवनेश्वर को जाना जाता है। किसे? भुवनेश्वर को जाना जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे इलेक्ट्रॉनिक नगर कहा जाता है? इन चारों में से किसे जो है कि इलेक्ट्रॉनिक नगर के नाम से भी जाना जाता है? तो किसे? बेंगलुरु को। किसे? बेंगलुरु को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरब सागर की रानी किसे कहा जाता है? तो अरब सागर की रानी, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि कोच्चि शहर को जो है कि अरब सागर की रानी के नाम से भी जाना जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तालों का शहर किस शहर को कहा जाता है? तो तालों का शहर जो कि नैनीताल, तालों के ताल नैनीताल, इस क्वेश्चन को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की स्वास्थ्य राजधानी किसे कहा जाता है? तो भारत की स्वास्थ्य राजधानी जो है कि चेन्नई को कहा जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है मेडिकल के स्टूडेंट्स के लिए कि भारत की स्वास्थ्य राजधानी किसे कहता है? चेन्नई को कहा जाता है। तो साथियों, ये रहे आपके भारतीय शहरों के प्रसिद्ध उपनाम से संबंधित वे सभी महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं और ये सही प्रश्न किसी न किसी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो I hope आप सभी को सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ आए होंगे और लर्न हो गए होंगे। तो वीडियो की क्वालिटी और कंटेंट आपको पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।